Hello everyone, welcome back to another video. आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे West Bengal joint entrance examination के बारे में। WBJEE बोर्ड ने Admit Card रिलीज कर दिया है West Bengal joint entrance examination का, तो किस तरह से आप डाउनलोड करोगे उसके बारे में बताने वाला हूँ और साथ में आप सभी को बताने वाला हूँ एग्जाम डे guidelines के बारे में या फिर रूल ऑफ एग्जामिनेशन के बारे में, यानी कि एग्जाम के दिन किन किन चीज़ों का ध्यान रखना है आपको, कौन सा Admit Card लेके जाना है, कलर या फिर ब्लैक एंड वाइट। इसके अलावा और अपडेट है आप सभी के लिए, तो वीडियो में बने रहना एंड तक। एग्जामिनेशन से पहले ये आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट वीडियो है। आप सभी को पता है कि जेई का West Bengal joint entrance examination है, उसका जो एग्जामिनेशन डेट है वो 17 जुलाई को आपका एग्जामिनेशन लिया जाएगा, जो कि सैटरडे का दिन है। इससे पहले एग्जामिनेशन को पोस्टपोन किया गया था और ये नया डेट है। देखो, जैसे ही वेस्ट बंगाल को जॉइंट एंट्रेंस एग्जामिनेशन का Admit Card आया, उसके बाद बहुत सारी क्वेरीज आने लगी। तो क्या अपडेट है इसके बारे में समझते हैं। हॉल टिकट आप webjee dot N I C dot in के ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हो, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। टोटल इस साल 2021 में 92,695 कैंडिडेट्स ऐसे हैं जिन्होंने रजिस्टर्ड किया है एग्जामिनेशन के लिए। तो कंपटीशन काफ़ी ज़्यादा टफ है, इसलिए आप प्रिपरेशन करते रहो अच्छे से। अब Admit Card किस तरह से चेक कर सकते हो, तो ऑफिशियल वेबसाइट पे विजिट करना, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, डायरेक्टली डाउनलोड Admit Card के लिंक पे क्लिक कर लेना। जैसे ही लिंक पे क्लिक करोगे आपको लॉगिन ऑप्शन चूज करने के लिए कहा जाएगा, तो आप एप्लीकेशन नंबर या पासवर्ड या फिर application number, date of birth की मदद से आप सिंपली लॉगिन करके Admit Card डाउनलोड कर सकते हो। अब सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एग्जाम डे guidelines के बारे में। Admit Card में भी आपका guidelines लिखा होगा, साथ में एक इंफॉर्मेशन वाउचर भी रिलीज किया गया है, तो उसको देख लेते हैं क्या एग्जाम डे guidelines दी गई है, किन किन चीज़ों को आपको ध्यान रखना है, किन किन चीज़ों को कैरी करना है। रूल्स ऑफ द एग्जामिनेशन ये पीडीएफ के तौर पे रिलीज किया गया है ऑफिशियल वेबसाइट पे, तो इसकी एक एक बातों को मैं क्लियर कर देता हूँ आप सभी के साथ। सारे कैंडिडेट्स को कहा जा रहा है जो भी एग्जामिनेशन देने जाएँगे एग्जामिनेशन सेंटर पे, कम से कम 30 मिनट पहले आप अपने एग्जामिनेशन स्टार्ट होने से पहले पहुँच जाना। ऑलरेडी बहुत सारे बच्चे पहुँच जाते हैं और आप भी पहुँच जाओगे। एग्जामिनेशन सेंटर लोकेशन आप पहले ही से चेक कर लेना, ताकि आपको जो आखिरी समय है जब आप एग्जामिनेशन के लिए जाओगे वहाँ पे कोई भी प्रॉब्लम ना हो। तो एग्जामिनेशन सेंटर को मैप में चेक कर लेना, अगर संभव हो सके तो एक दिन पहले ही जाके देख लेना। इसके अलावा आपको उसी सेंटर पे जाना है जहाँ पे आपका एग्जामिनेशन है। आप किसी दूसरे सेंटर पे जाओगे तो वहाँ पे आपको इंटर नहीं करने दिया जाएगा। और मान लो किसी कारणवश आप इंटर भी हो जाते हो तो वहाँ पे अगर आप एग्जामिनेशन के लिए बैठ जाते हो तो आपके खिलाफ रिपोर्ट फाइल की जाएगी और आपका एग्जामिनेशन पेपर को कैंसिल कर दिया जाएगा। इसके अलावा जो एग्जामिनेशन सेंटर पे आप जब जाओगे तो कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको कैरी करने हैं एग्जामिनेशन के लिए, तो आपको Printed copy of admit card, admit card का कलर प्रिंट आउट ले लेना है आपको। इसके अलावा आपने जो फोटोग्राफ अपलोड किया था ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप करते वक्त, वो सेम फोटोग्राफ आपको कैरी करना है, एक या दो फोटोग्राफ ले लेना। इसके अलावा आपको एक आइडेंटिटी कार्ड, एक पहचान पत्र के तौर पे आधार कार्ड, पैन कार्ड या फिर वोटर कार्ड या फिर टेंथ का Admit Card, मार्कशीट या स्कूल आईडी, इनमें से कोई भी एक डॉक्यूमेंट आप जरूर से कैरी करना जो कि रियल हो। रियल हो यानी कि सब चीज़ उसमें क्लियर हो, आपका फोटो क्लियर हो, नाम क्लियर हो, तो इन सभी चीज़ों का ध्यान रखना आप। इसके अलावा आप सभी को एग्जामिनेशन सेंटर पे उन चीज़ों को लेके नहीं जाना है जो चीज़ अलाउड नहीं है, तो उसके बारे में आगे बात करते हैं। एग्जामिनेशन सेंटर पे जब आप जाओगे तो आपको अंदर जाने के लिए कहा जाएगा, तो एग्जामिनेशन शुरू होने से 15 मिनट पहले आपको अपने सीट पे बैठ जाना है। वो इन्विजिलेटर आपको कहेंगे, एग्जामिनेशन हॉल में एंटर होने समय आपको बता दिया जाएगा। तो आपको एग्जामिनेशन से 15 मिनट पहले अपने एग्जामिनेशन हॉल में बैठ जाना है। साथ में एग्जामिनेशन हॉल में जैसे ही आप इंटर करोगे तो आपको अपने समय पर इंटर करना है। जब एग्जामिनेशन स्टार्ट हो जाएगा उसके बाद आपको इंटर नहीं करने दिया जाएगा। इसके अलावा कौन-कौन सी चीज़ें आपको अलाउड नहीं है एग्जामिनेशन हॉल में लेके जाना, जैसे कि रिटर्न और printed material, calculator, pen document, lock table, wrist watch, any communication device like mobile phone etcetera. तो आप अपने एग्जामिनेशन हॉल में कैलकुलेटर लेके नहीं जा सकते, पेन लेकर नहीं जा सकते। देन उसके बाद आप रिस्ट वॉच यानी कि घड़ी भी लेकर नहीं जा सकते, साथ में मोबाइल फ़ोन भी नहीं लेके जा सकते। तो इन चीज़ों के सामान है आपके पास तो आप अपने गार्जियन को दे देना। अगर आप इन चीज़ों को लेके जाओगे तो आपके खिलाफ रिपोर्ट दर्ज हो सकती है और आपको एग्जामिनेशन हॉल से बाहर भी किया जा सकता है और आप एग्जामिनेशन नहीं दे पाओगे। देन इसके अलावा क्वेश्चन बुकलेट डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा आपके जो सेंटर पे क्वेश्चन डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा क्वेश्चन बुकलेट और आपका ओएमआर सीट, तो टेस्ट से पहले ही ये दे दिया जाएगा, मतलब टेस्ट जब स्टार्ट होगा उससे पहले दे दिया जाएगा। उसमें से क्या करना है आपको कि उसमें से आपको ओएमआर सीट निकाल लेना है। क्वेश्चन बुकलेट में सील लगा होगा तो सील को बिना तोड़े हुए आप ओएमआर शीट को निकाल लेना। ओएमआर शीट निकालने के बाद आप ओएमआर शीट और क्वेश्चन बुकलेट का नंबर देख लेना कि दोनों का नंबर सेम हो है कि नहीं। वहां पे ऊपर में नंबर लिखा होगा, अगर वो सेम नहीं है तो आप अपने इन्विजिलेटर को बोलना, वो आपको रिप्लेस करके दूसरा दे देंगे। इसके अलावा आप अपना सिग्नेचर क्वेश्चन बुकलेट के ऊपर आप अपना सिग्नेचर कर लेना। साथ में आपको इंस्ट्रक्शन पढ़ लेने हैं जो कि ओएमआर सीट में दिए होंगे और क्वेश्चन पेपर बुकलेट में जो भी इंस्ट्रक्शन दिया है उस सभी इंस्ट्रक्शन को अच्छे से पढ़ लेना है। देन इसके बाद आपको क्वेश्चन बुकलेट नंबर और रोल नंबर ओएमआर शीट में फिलअप कर लेना है। अगर आप किसी कारणवश ओएमआर सीट में आ, गलत एंट्री कर देते हो क्वेश्चन बुकलेट नंबर या फिर रोल नंबर, तो ये ओएमआर सीट रिजेक्ट हो सकता है या फिर आपका रॉन्ग स्कोरिंग हो सकता है, गलत स्कोरिंग हो सकता है। तो ओएमआर सीट फिलअप करते समय आप ध्यान रखना कि उसको अच्छे से फिलअप करना। साथ में।
वेबजी बोर्ड कहती है कि अगर आप ओ एम आर सीट में गलत फिल कर देते हो या फिर कुछ भी गलत हो जाता है तो उसके लिए वेबजी बोर्ड रिस्पॉन्सिबल नहीं होगा। तो कैंडिडेट्स इस तरह का मिस्टेक ना करें। अगर आप मिस्टेक कर भी देते हो तो उस पर ओवर राइटिंग मत करना, इस बात का भी ध्यान रखना। और अगर मान लो आपने मिस्टेक कर दिया तो ओवर राइटिंग मत करना। देन उसके बाद आप इन्विजिलेटर को बोलना कि मैंने ये गलती कर दी है। देन उसके बाद आप सही जो करेक्ट नंबर है वो करेक्ट नंबर वहाँ पे लिखना और इन्विजिलेटर का साइन भी करवा लेना। तो उस पर ओवर राइटिंग मत करना, उसके ऊपर या, या फिर उसके नीचे जो करेक्ट नंबर है, booklet number, question booklet number, roll number, तो वो सारी चीज़ें लिख देना और इन्विजिलेटर का साइन करवा लेना। इसके अलावा आपको ओ एम आर सीट में जो बबल्स बनाने हैं वो क्वेश्चन बुकलेट नंबर और रोल नंबर के वो सही तरीके से बनाने हैं। पूरा जो सर्कल है उसमें बबल सही तरह से बैठ जाना चाहिए, बाहर नहीं निकलना चाहिए या फिर आधा अधूरा नहीं रहना। देन इसके बाद आपको अपना नेम ब्लॉक लेटर में लिखना है, यानी कि कैपिटल लेटर में लिखना है। साथ में आपको अपना सेंटर नेम भी लिखना है और अपना सिग्नेचर भी करना है ओ एम आर सीट में, जहाँ पे सिग्नेचर करने के लिए कहा जाए। आप किसी भी तरह से अपने ओ एम आर सीट को मोड़ना मत, उस पर कुछ ड्रॉ मत करना। इससे क्या होगा कि आपका ओ एम आर सीट रिजेक्ट भी हो सकता है। आप अपना रोल नंबर, फोटोग्राफ और स्पेलिंग अटेंडेंस शीट, देखो आप जब एग्जामिनेशन हॉल में जाओगे तो इन्विजिलेटर आपको अटेंडेंस शीट देगा, तो उसमें रोल नंबर, फोटोग्राफ और स्पेलिंग, आपका नेम का स्पेलिंग, वो सारी चीज़ें चेक कर लेना, Admit Card के साथ मिला लेना। अगर मैच करता है तो अच्छी बात है, अगर मैच नहीं करता है तो इन्विजिलेटर को आपको बोलना होगा। इसके अलावा क्वेश्चन बुकलेट का सील आप तभी तोड़ोगे जब एग्जामिनेशन स्टार्ट होगा, जब आपको इन्विजिलेटर कहेंगे। इन्विजिलेटर के बिना परमिशन के आप, आप क्वेश्चन बुकलेट का सील मत तोड़ना, इससे क्या हो सकता है कि आपको प्रॉब्लम हो सकती है। साथ में आपको एग्जामिनेशन हॉल में मेन, साइलेंस मेंटेन करना है, बातचीत नहीं करनी है। अगर आप बातचीत करोगे और इन्विजिलेटर देखेगा तो वो आपको कैंसिल भी कर सकता है। साथ में इन्विजिलेटर के साथ आप क्वेश्चन से रिलेटेड कोई भी डिस्कशन नहीं कर सकते हो। आपको क्वेश्चन बुकलेट में एक रफ शीट भी होगा, रफ शीट यानी कि रफ एरिया होगा रफ वर्क करने के लिए, तो आप रफ एरिया ही में रफ वर्क करना। इसके अलावा कोई भी कैंडिडेट्स बिना परमिशन के अपने सीट को नहीं छोड़ेंगे। आपको अगर वॉशरूम जाना है या फिर बाहर जाना है पानी पीने के लिए तो आप इन्विजिलेटर के परमिशन से जा सकते हो। इसके अलावा कोई भी कैंडिडेट्स हॉल में बिना ओ एम आर सीट, मतलब जब छुट्टी होगी तो बिना ओ एम आर सीट दिए बाहर नहीं जा सकता अपने इन्विजिलेटर को। तो जब एग्जामिनेशन कंप्लीट हो ओ एम आर सीट आपको देना है इन्विजिलेटर को, उसके बाद आपको बाहर निकलना है। ओ एम आर सीट देने के बाद आपको क्वेश्चन बुकलेट अपने साथ लेके चले जाना है। अगर कोई भी बच्चा किसी भी तरह से चीटिंग करते हुए पाया जाता है या फिर कोई बच्चा किसी दूसरे बच्चे की जगह पे बैठता है तो उसको कैंसिल कर दिया जाएगा। तो इस बात का भी ध्यान रखना। तो एग्जामिनेशन काफ़ी ज़्यादा सेफ्टी से देना। कोविड का समय है तो सोशल डिस्टेंसिंग, मास्क, सैनिटाइजर, ये सारी चीज़ें आप लेके जाना, कोविड के प्रोटोकॉल्स को फॉलो करना। तो ये एग्जामिनेशन के guidelines थे। West Bengal joint entrance examination board ने कहा है कि जो आपका रिजल्ट है wbjee जो एग्जामिनेशन हो रहा है, ये आपका रिजल्ट 14 अगस्त को रिलीज किया जाएगा। काउंसलिंग प्रोसेस 15 सितंबर से होगा। wbjee एग्जामिनेशन 17 जुलाई को होगा, आपको पता है, और ये ऑफलाइन मोड में हो रहा है। तो जो भी कैंडिडेट्स यहाँ से क्वालिफाई होंगे वो काउंसलिंग सेशन में पार्टिसिपेट कर पाएंगे। ये एग्जामिनेशन बेसिकली बीटेक और बी फार्मा के लिए होता है, वेस्ट बंगाल के यूनिवर्सिटीज़ में, गवर्नमेंट कॉलेज में और सेल्फ रिलायंट इंजीनियरिंग इंस्टीट्यूशंस में एडमिशन देता है। तो जो भी बच्चे 2022 में एग्जामिनेशन देने वाले हैं तो प्रिपरेशन अभी से स्टार्ट कर दो, और जो लोग 17 जुलाई को एग्जामिनेशन देंगे उन सभी को बेस्ट ऑफ लक। और ये लास्ट ईयर का डेटा है, आपको बताऊं 73,119 स्टूडेंट अपीयर हुए थे एग्जामिनेशन में, और लगभग देख सकते हो बहत्तर हज़ार दो सौ अंठानवे कुछ रैंक हुए थे। बहत्तर हज़ार स्टूडेंट ने पार्टिसिपेट किया था, जिसमें 55,154 मेल थे और 17,144 फीमेल थे। तो बहुत सारे कैंडिडेट्स एग्जामिनेशन देते हैं, कंपटीशन काफ़ी टफ है, तो प्रिपरेशन अच्छी तरह से करते रहो। सो दैट्स इट। ये हमारा Telegram Channel है, आप ज्वाइन कर सकते हो, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है वीडियोस के अपडेट के लिए। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और Share कर देना, और चैनल पर अगर नए हो तो Subscribe करके बेल आइकन के बटन को प्रेस कर देना। So thank you for watching, thank you.